Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ मटर पनीर की रेसिपी और बिल्कुल ही कम इंग्रेडिएंट्स से बनाया मैंने, घर के इंग्रेडिएंट्स से ही बनाया है। तो चलिए शुरू करते हैं। और मैंने यहाँ पे कढ़ाई गरम कर लिया है, उसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल। आप अपने पसंद का कोई भी ऑयल यूज कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ करीब आधा चम्मच के आसपास जीरा और उसके बाद मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ा सा हींग। हींग और जीरा जब अच्छे से चटक जाए तो मैं इसमें डाल दूँगी अदरक लहसुन। कुटा हुआ अदरक लहसुन है, आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी यूज कर सकते हैं। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ पीसा हुआ प्याज। मैंने प्याज को मिक्सी में पीस लिया था, आप चाहें तो कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। और मैं इसे ब्राउन होने तक भून लूँगी। और आप देख सकते हैं प्याज हमारा ब्राउन हो चुका है, अच्छे से भुन गया है, कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पिसा हुआ टमाटर और मैंने तीन बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे। और उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़े से कुटे हुए काले मिर्च और ला, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा यहाँ पे लाल कश्मीरी लाल मिर्च डाला है मैंने और नमक अकॉर्डिंग टू टेस्ट। उसके बाद सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी और थोड़ा सा पानी डाल करके मैं मसाले को भून लूँगी जब तक कि इसका तेल सेपरेट ना हो जाए। और फिर मैं ढक करके मीडियम टू लो फ्लेम पे मसाले को अच्छे से भून लूँगी। और आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुन गया है, तेल सेपरेट हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ और मैंने लिया है यहाँ करीब दो चम्मच के आसपास मलाई और ये घर का मलाई है, मैंने उसको अच्छे से मेल्ट कर लिया है। और उसके बाद मैं मसाले में मलाई को मिला दूँगी। और मलाई डालने से इसका जो टेक्सचर होता है बिल्कुल क्रीमी होता है। और थोड़ा सा पानी डाल करके मैं इसे भी पका लूँगी। और उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ मटर और मटर को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी मसाले में और ढक करके मैं धीमी आंच पर अच्छे से पका लूँगी। और मटर लगभग हमारा यहाँ पे 80 परसेंट मटर पक चुका है और आप देख सकते हैं टेक्सचर कितना क्रीमी दिख रहा है। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा कसूरी मेथी और मैंने कसूरी मेथी को हाथों से क्रश कर लिया है। उसके बाद मैं ऐड कर दूँगी इसमें पनीर के टुकड़े। मैं पनीर फ्राई नहीं करती हूँ, अगर आप फ्राई करना चाहें तो फ्राई कर सकते हैं। और उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा गरम मसाला और फिर मैं सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद जितना ग्रेवी रखना है उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे पानी डालूँगी।
मुझे रोटी के साथ खाना था, इसलिए मैं यहाँ पे ग्रेवी कम रख रही हूँ और फिर मैं इसे ढक कर के पाँच से सात मिनट पर धीमी आंच में पका लूँगी। और आप देख सकते हैं मटर पनीर हमारा बन कर के तैयार हो गया है। I hope ये वीडियो आप लोग को पसंद आएगा। पसंद आएगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और पास में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और लास्ट में मैंने यहाँ पे मटर पनीर के ऊपर डाला है गार्निशिंग के लिए कटा हुआ हरा धनिया। चलिए मिलते हैं अगले ब्लॉग्स में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा।